कुकू कुछ बोले बिना स्कूल चला जाता है और जगू कवा फिर से चील आंटी की गेम्स पर चला जाता है आज फिर छुटी है तुम्हें जगू हाँ आंटी आज मेरे टीचर को बहुत तेज बुखार था इसलिए जल्दी छुटी हो गई कुकू वो जगू का बच्चा आज फिर स्कूल नहीं आया वो कहा है मगर कुकू चुप रहता है सर आज वो फिर गेम्स खेलने गया है वो रास्ते से ही चला जाता है छुटी से थोड़ी देर पहले जगू भी क्लास में आ जाता है जगू तुम कहा थे टीचर टीचर मेरे पेट में बहुत दड़ था मैं बुलबुलांटी से दवा लेने चला गया था ठीक है तुम ये चिठी अपने पापा को दे दे ना तो ता टीचर एक चिठी जगू को दे देता है रास्ते में जाकर जगू कवा नदी के पास बैठ कर वो चिठी पढ़ता है कालू तुम्हारा बेटा रोज स्कूल नहीं आता जगू बहुत आवारा हो गया है वो हर रोज गेम्स खेलता है वै कोई पागल हूँ जो ये चिठी पापा को दूँगा जगू वो चिठी नदी में फैंक देता है और घर चला जाता है ऐसे ही दिन गुजटते गे जगू एक दिन स्कूल जाता तो दो दिन गेम्स खेलता स्कूल के टेस्ट शुरू हो जाते है कूकू सारे सवालों के जवाब अच्छे से देता है कूकू बताओ घौंसला धूप में बनाते है जा चाओं में सर घौंसला ऐसी जगा बनाते है जहां धूप और चाओं दोनों हो मेरा मतलब सुभा की धूप और दुपहर की चाओं ठीक बिलकुल ठीक और जगू तुम बताओ मचलिया कहा रहती है मचलिया, मचलिया पेड़ों पर, मचलिया पेड़ों पर रहती है सर जगु का जवाद सुनकर सब हंसने लग जाती है स्कूल से छुटिया करोगे तो मचलिया पेड़ों पर ही रहेंगी शाम के बाद तोता टीचर जगु के पापा कालुकवे को फून करता है मुबाइल की घंटी बजती है कालुकवा वाश्रोम में था अरे ये तो तोते टीचर का फून है जगु बहुत होश्यार था वो अपना पापा बन कर बोलता है हेलो हेलो कौन है मैं जगु का टीचर हूँ जगु आज टेस्ट में फेल हुआ है और मैंने कुछ दिन पहले चिठी भी लिखी थी आपको आप दिहान से पढ़ाया करें इसमें दो शाप का ही है आप अच्छे से नहीं पढ़ाते हैं मेरे बेटे को ऐसा कहते हुए जगु फून बंद कर देता है ये कैसा बाप है जिसे अपने बेटे की पढ़ायी की चिंता ही नहीं है मैं कितना भुदी मान हूँ मैंने सब को उल्लू बना दिया पापा को भी, ममा को भी, आंटी चिडिया और आज तोते टीचर को भी उल्लू बना दिया ऐसे जगु कवा बहुत खुश होता है आज जगु के पास गेम्स खेलने के लिए पैसे नहीं थे वो बैठा सोच रहा था और फिर उसे एक उपाए सूजता है जगु बेटा स्कूल जाओ, तुम्हारा बैग तियार है ममा आप नदी पर जाए, मैं अपना होंवर्क मकमल करके चला जाओंगा गोरी नदी पर जली जाती है और जगु जल्दी से अपनी ममा का सोने का हार चुरा लेता है और घर से निकलता है आज पैसों के बिना मैं तुम्हें गेम नहीं खेलने दूँगी आउंटी पैसे तो नहीं है वगर मैं अपनी ममा की एक चीज चुरा कर लाया हूँ ऐसे कहते हुए जगु अपने बैक से सोने का हार निकाल कर चील को दे देता है हैरान होगी ना आउंटी आम मुझे पूरा वीक गेम्स खेलने देना ऐसा हार तो मैं कबसे लेना चाहती थी हाँ हाँ एक वीक क्या तुम दो वीक गेम्स खेल लेना जगु फिर से गेम्स खेलने लगता है मेरा हार मेरा हार कहां गया मैंने कल ही तो अल्मारी में रखा था कालू कालू मेरा हार कहां है मुझे क्या मालूम, मैंने नहीं पहना, तुम देख सकती हो मैं सच कह रही हूँ, मेरा हार अलमारी में नहीं है जब गुघार आये, तो उससे पूछना गोरी अपनी सहेली की शादी में चली जाती है उसे शादी पर वो हार पहन कर जाना था गोरी की सहेली की शादी में चील भी आई हुई थी, जिसने गोरी का हार पहना हुआ था, गोरी वो हार पहचान लेती है, चोरनी लाओ, ये हार मुझे दे दो, ये हार मेरा है, मैं तुम हारे पंक तोर दूँगी, पागल कवी, ये हार तो मुझे जगू कवी ने बेचा है, व लड़ रही हो गोरी सहली जाकर अपने बेटे से पूछो गोरी गुसे में घर चली जाती है जग्गू भी खरा गया था जग्गू मेरा हार तुमने चुराया ऐसा क्यों किया तुमने मम्मा को कैसे मालूम हुआ नहीं मम्मा मैंने तो नहीं चुराया आपका हार मम्मा जब मैं घर आया तो आंटी चिडिया हमारे घर से निकल रही थी चुप कर जाओ बहुत हो गया